परिचय। वासु अपने परिवार के साथ शिविर में गया है। वह नदी के पास खुली जगह में तंबू लगाने में अपने पापा की मदद कर रहा है। ऐसा करते समय वह महसूस करता है कि तंबू त्रिभुज जैसा दिखता है। इस अध्याय में आप समतल तथा ठोस आकृतियों के बारे में जानेंगे। आओ सीखें। समतल तथा ठोस आकृतियों को पहचानना। 3D यानी त्रिविमय के साथ 2D यानी द्विविमय वस्तुओं को मिलाना। सीधी तथा घुमावदार रेखाओं के बीच अंतर करना। आकृतियों के प्रकार। हम अपने चारों तरफ़ विभिन्न आकृतियों जैसे पेंसिल, रबर, मेजें, किताबें, कुर्सियाँ आदि को देखते हैं। ये ठोस आकृतियाँ कहलाती हैं। ऐसी आकृतियाँ जिन्हें हम कागज़ पर बनाते हैं, जैसे कि त्रिभुज, वर्ग, आयत, वृत्त आदि समतल आकृतियाँ कहलाती हैं। समतल आकृतियाँ 2D वस्तुएँ भी कहलाती हैं। ठोस आकृतियों को 3D आकृतियाँ भी कहा जाता है। सभी 3D आकृतियों में गहराई पाई जाती है, जबकि 2D आकृतियों में नहीं पाई जाती है। वस्तुओं का मिलान करना। हम ठोस आकृतियों का मिलान समतल आकृतियों से कर सकते हैं। हम एक चौक बॉक्स का मिलान एक वर्ग से कर सकते हैं। हम एक रबर का मिलान एक आयत से कर सकते हैं। हम एक तंबू का मिलान एक त्रिभुज से कर सकते हैं। हम एक गेंद का मिलान एक वृत्त से कर सकते हैं। 3D वस्तुओं को नाम देना। आओ, अब हम ठोस वस्तुओं को नाम देते हैं। चौक बॉक्स एक घन होता है। रबर एक घनाभ होती है। घन तथा घनाभ दोनों में किनारे तथा समतल सतहें होती हैं। चौक एक बेलन होती है। इसमें एक गोल सतह के साथ साथ दो समतल सतहें भी होती हैं। गेंद गोलाकार होती है। इसकी सतह गोल होती है। तंबू एक प्रिज्म होता है। इसमें किनारे तथा समतल सतहें होती हैं। 3D वस्तुओं की सहायता से 2D रेखा चित्र खींचना।
आओ हम कागज़ पर 3D के रेखा चित्र खींचना सीखते हैं और देखते हैं कि हमें क्या प्राप्त होता है। कागज़ के एक टुकड़े पर एक चौक बॉक्स को रखते हैं। इसके बाहरी किनारों पर रेखा खींचते हैं। चौक बॉक्स को हटा देते हैं। अब आप कागज़ पर एक वर्ग बना हुआ देख सकते हैं। कागज़ पर एक रबर रखते हैं। उसके बाहरी किनारों पर रेखाएँ खींचते हैं। अब रबर को हटा देते हैं। आप कागज़ पर एक आयत बना हुआ देख सकते हैं। एक चौक को एक कागज़ पर खड़ा करके रखिए तथा उसके बाहरी किनारों से कागज़ पर रेखा खींचिए। अब चौक को हटा दीजिए। कागज़ पर आप एक वृत्त बना हुआ पाएँगे। कागज़ पर एक गेंद रखते हैं। इसके बाहरी किनारों पर एक रेखा खींचते हैं। अब गेंद को हटा देते हैं। आप कागज़ पर एक वृत्त बना हुआ देख सकते हैं। कागज़ पर एक छोटा तंबू रखते हैं। उसके बाहरी किनारों पर एक रेखा खींचते हैं। अब तंबू को हटा देते हैं। आप कागज़ पर एक त्रिभुज बना हुआ देख सकते हैं। सीधी रेखाएँ। कागज़ के एक टुकड़े पर माचिस की कुछ तीलियाँ रखते हैं। तीलियों को तीन तरीकों से रखा गया है। क्षैतिज, लंबवत और तिरछी। क्षैतिज तीलियाँ आड़ी रेखाएँ बनाती हैं। लंबवत तीलियाँ खड़ी रेखाएँ बनाती हैं। तिरछी तीलियाँ तिरछी रेखाएँ बनाती हैं। सीधी रेखाएँ खींचना। हम एक सीधी रेखा कैसे खींचते हैं? जी हाँ, एक रेखक की सहायता से हम सीधी रेखाएँ खींच सकते हैं। एक किताब या पेंसिल बॉक्स के एक किनारे की सहायता से भी सीधी रेखाएँ खींची जा सकती हैं। वक्रीय रेखाएँ। जो रेखाएँ सीधी नहीं होती हैं, उन्हें वक्रीय रेखाएँ कहते हैं। एक कटा हुआ तरबूज वक्र होता है। पत्ती का किनारा वक्र होता है। हमने क्या चर्चा की? ठोस आकृतियाँ 3D आकृतियाँ कहलाती हैं। समतल आकृतियाँ 2D आकृतियाँ कहलाती हैं। रेखाएँ खींचकर 3D आकृतियों का मिलान 2D आकृतियों से किया जा सकता है। घनाकार का मिलान वर्ग से, घनाभ का आयत से और वृत्त का गोले से मिलान किया जा सकता है।